हेलो दोस्तों, welcome back, आप सभी का फिर से हमारे चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं ज़रूरी सूचना के साथ आप लोगों को बड़ी खुशखबरी देने वाला हूँ, खासकर उन स्टूडेंटों के लिए जिनके पास आईटीआई है, और साथ ही अगर आप 10वीं पास के छात्र हैं, आईटीआई नहीं है तो भी देख रहे हैं तो वो भी देख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों एक बेहतरीन और एक सुनहरा मौका है, सुनहरा अवसर है आप सभी को इन क्षेत्र में नौकरी पाने का। तो दोस्तों इन कंपनियों में बड़ी भर्ती निकल चुकी है और आपको शायद I hope कि नहीं पता होगा, क्योंकि ये कंपनियां किसी एड या किसी न्यूज़पेपर के ज़रिए नहीं निकालती, ये इसकी ऑफिशियली साइट के ज़रिए ही अपडेट करती रहती है। तो दोस्तों आज मैं बड़ी कंपनियों की बात करूंगा जिनमें आप लोग आवेदन कर सकते हैं और आराम से नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। बेसिकली आपको पता है कि अभी लॉकडाउन ऑन होने वाला है लगभग, और ये उन बेसिक क्षेत्र में जैसे कि ऑटोमोबाइल्स कंपनी की बात करें या फिर इलेक्ट्रिकल्स कंपनी की बात करें तो इन क्षेत्रों में लॉकडाउन यानी कि लगभग ऑन कर दिया गया है, यानी कि व्यावसायिक क्षेत्रों में लॉकडाउन ऑन कर दिया गया है और इनका करीबन 10% से 40% वर्क यानी कि काम शुरू हो चुका है। तो इसी दौरान ज़्यादा डिमांड हो चुकी है बेरोज़गार युवाओं को नौकरी प्राप्त करने का, क्योंकि जो लॉकडाउन हुआ है उसमें कई ऐसे छात्र और कैसे कई ऐसे वर्कर हैं जो इस नौकरियों को छोड़ के अपने घर पे जा चुके हैं और शायद शायद I hope कि वो ज़्यादातर काफ़ी पद खाली हो चुके हैं कंपनियों में। तो इसी दौरान आज मैं एक बड़ी कंपनी की बात करने वाला हूं आप लोगों के सामने, जिसे आप देख के और उसमें आवेदन कर सकते हैं। करीबन उसमें 16,000 के आसपास वैकेंसियाँ निकली हुई है, अभी एम्प्लॉयमेंट की डिमांड की गई है और भारत में ऐसे ऐसे 34 शहर हैं जिनके अंदर वो कंपनी की काफ़ी अच्छी संस्था है। जैसे कि हम बात करें कंपनियों के बारे में तो दोस्तों सारी अपडेट मैं आपको दूंगा, आपको रजिस्ट्रेशन करने के बारे में अपडेट दूंगा, सारी अपडेट आपको एक साथ मैं प्रोवाइड करवाऊंगा। आप हमारे वीडियो को अंत तक देखें, यानी कि आप हमसे अंत तक जुड़े रहे हैं। I hope कि आपके शायद पूरी बातें क्लियर होगी और आप इसमें आवेदन कर पाएंगे, क्योंकि आप सुनहरा मौका प्राप्त कर पाएंगे इसमें नौकरी के लिए। पूरी पद की जानकारी देंगे, क्लियरिटी करेंगे, करवाएंगे आपको, जो भी आपके मन में शंका है वो सारी बातें करवाते चलेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जरा सी अपडेट आपको दे दें, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी कर ले सब्सक्राइब, क्योंकि जो भी भर्ती होगी और इसी दौरान आज जो मैं शुरुआत करने वाला हूं तो सारी कंपनियों के रजिस्ट्रेशन करना भी हर रोज़ एक नए वीडियो के साथ मैं शुरुआत करता रहूँगा। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ अगर आपकी जो कंपनी होगी उस कंपनी का आप कमेंट में नाम लिखिएगा, मैं उसके अनुसार आपको नेक्स्ट वीडियो बना के दूंगा, कैसे रजिस्ट्रेशन, कैसे आप नौकरी प्राप्त करेंगे, कैसे इंटरव्यू देंगे, सारी अपडेट आपको देंगे। तो चलिए दोस्तों ये तो बाद में भी बातें करेंगे, इससे पहले आपको बता दें थोड़ी सी कैसे कर पाएंगे इसमें आवेदन, कौन सी कंपनियों की मैं बात कर रहा हूँ, अभी किस भर्ती कौन सी कंपनी में सबसे ज़्यादा वैकेंसी निकली हुई है। जैसे कि दोस्तों उद्योग क्षेत्र में बात करें हम कंपनियों के बारे में, इसमें सीमेंट लेवल की बात कर लो या फिर सीमेंट के अंदर आदित्य बिरला, ए Ambuja cement, Binani cement, तो ऐसी कई कंपनियाँ हैं जिनमें रोजगार यानी कि रोजगार का सुनहरा अवसर है। आपको मैं बता चुका था क्योंकि कारण क्या है रोजगार का, इसमें रोजगार बढ़ने का, क्योंकि लॉकडाउन का सबसे महत्वपूर्ण कारण बताया गया है। जैसे महिंद्रा कंपनी है, सुजुकी कंपनी है, हुंडई कंपनी है, तो ऐसी कई कंपनियाँ हैं जिनमें आप लोगों को नौकरी प्राप्त करने के चांसेस मिल सकते हैं। तो अब मैं आपको बताऊंगा कैसे आप लोग रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो डियर्स, आपको अपने मोबाइल से भी इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं या फिर आपके पास अपना किसी प्रकार का कंप्यूटर लैपटॉप तो बेटर होगा, आप उससे भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना होगा, आपको सिर्फ और सिर्फ एक रिज्यूम तैयार करना है और रिज्यूम के अनुसार आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा मारुति सुजुकी, क्योंकि दोस्तों पिछले वर्ष मैंने वीडियो बनाया था इसके कुछ दिनों पहले, तो इसमें ज़्यादातर डिमांड मारुति सुजुकी आई थी, तो इसके बारे में अपडेट दे रहा हूँ। अब जो कमेंट करेंगे उस कमेंट के अनुसार मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा उसी कंपनी से रिलेटिव। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा, आपको इसकी मारुति सुजुकी डॉट कॉम पे क्लिक करके देखना होगा, या फिर अगर नहीं कर पा रहे तो आप हमारे दिए हुए बॉक्स में भी प्राप्त कर सकते हैं इसका Link, जहां से आप आसानी से तरीके से इसमें आवेदन कर पाएंगे। Worker with of Maruti Suzuki, यानी कि वर्कर, तो इसके बेसिक ही नॉलेज के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है, कंपनी के वर्कर किस क्षेत्र में आप कार्य करेंगे। तो यहाँ पे दिया हुआ है किस क्षेत्र में आप कार्य करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे अलग-अलग आपकी जो कैटेगरीज है, आपके जो क्षेत्र हैं जिनमें आप कार्य करेंगे, तो यहाँ पे अपने जो भी क्षेत्र हैं उनके क्षेत्रों के अनुसार आप इसमें चूज कर सकते हैं। जैसे कि finance, Indian engineering, experience worker, जो टेक्निकल डिमांड होती है ITI वालों की, वो टेक्निकल वर्कर्स में इंक्लूड किया जाता है। तो अगर आप स्पेशली अपनी ITI वाले हैं तो ITI पे क्लिक कीजिएगा, इंजीनियरिंग है या फिर डिप्लोमा है या दसवीं पास है, जो भी कोई क्वालिफिकेशन है अपनी इसके अकॉर्डिंग आवेदन कर सकते हैं। तो ये हुई आपको रजिस्ट्रेशन करने के बाद। अब मैं बताऊं आपको कहां से कितने क्षेत्र में वैकेंसी निकली हुई है। सबसे बड़ा कारण आपको कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन हुआ है भारत में, उसकी वजह से इतनी इतनी बड़ी भर्ती पहली बार होने जा रही है, क्योंकि आज तक इसमें करीबन 200-300 के आसपास वैकेंसी निकलती थी, लेकिन इस बार बड़ी भर्ती निकली है। बड़ी भर्ती का आपको पता है क्योंकि कई लोग बाग, कई बेरोजगार युवा इसे छोड़ के जा चुके हैं। सिटी की बात करें 34 यानी कि 34 ऐसी सिटियों में इसकी बड़ी-बड़ी संस्थाएं हैं और बड़े-बड़े कार्य का, कारखाने हैं इस कंपनी के, जहां पे इनमें वर्कर की ज़रूरत है 16,500, यानी कि I hope कि आपको पता चल गया होगा 16,500 पदों पे रिक्वायरमेंट होगी। इसी दौरान आवाज़ जो एरियाज हैं उनके तो दो सौ चौरानवे इसके कंपनी के जो नॉर्मली सुजुकी कंपनी के जो नॉर्मली वर्कर होते हैं वो हैं। और जबकि बात करें चौंतीस सिटी में बड़ी सिटियों के अंदर इसके बड़े-बड़े कारखाने उद्योग क्षेत्र में काफ़ी बड़ी मारुति सुजुकी कंपनी विकसित हुई है। इसी दौरान आपको बता दें अगर आप इसमें आवेदन करते हैं तो इन पदों में से एक पोस्ट आपकी भी हो सकती है, क्योंकि आपको करना होगा इसकी इन चीज़ों में जिस डिमांड जिस कैटेगरीज में आप आवेदन करना चाह रहे हैं उस कैटेगरीज को क्लिक कीजिएगा। I hope कि आप जिस कैटेगरीज में क्लिक करेंगे उसी कैटेगरीज में आपको जॉब प्राप्त होगी। जैसे कि हम बात करेंगे ITI वाले स्टूडेंटों की, क्योंकि हम बात कर ही रहे हैं ITI की, तो आप अगर दसवीं पास है तो कोई ना, आप वो भी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सभी में एक जैसा ही प्रोसेसर है। और आप चाहे तो सारी पोस्टों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप एक साथ सारी पे रिज्यूम अपना अपलोड कर सकते हैं। अब आपको बता दें कि सबसे बड़ी इसमें कंडीशन क्या होगी। इसमें जो आपकी कंडीशन ये होगी, आपको जॉब कैसे मिलेगी। आपको इसमें सबसे पहले अपना रिज्यूम अपलोड करना होगा। रिज्यूम अपलोड करने के बाद आपका जो कॉल या फिर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, आपके आसपास के क्षेत्र में आपको कॉल किया जाएगा, अपने लोकेशन के अनुसार आपको बुलाया जाएगा और वहाँ पे आपको जॉब के लिए इन्वाइट किया जाएगा, तो आप जाके आवेदन कर पाएंगे। अब बात करें सैलरी की, तो दोस्तों सैलरी के काफ़ी अच्छे सवाल पूछे जाते हैं कई student, इसका पेमेंट क्या होगा, इसके बारे में कितनी सैलरी। तो दोस्तों आपको बेसिक ही मैं बेसिक ही नॉर्मली ज्ञान दूँ, बात करूँ तो आपको यहाँ पे आठ हज़ार से और करीबन आठ हज़ार से स्टार्ट होगी आपकी सैलरी। I hope कि यही होगी और इससे ज़्यादा भी हो सकती है, पर मैं नॉर्मली आपको कम से कम आठ हज़ार बता रहा हूँ और लास्ट इसकी पंद्रह या बीस हज़ार जो भी एक्सपीरियंस होगा उसके अनुसार आपकी सैलरी होगी। तो यानी कि I hope कि आप अगर पहली बार आवेदन कर रहे हैं या पहली बार वर्कर हैं तो आपको आठ हज़ार तो नॉर्मली बेसिक की सैलरी दी जाएगी। अब तो दोस्तों बात करें आपके आवेदन करने के बारे में, क्योंकि कई स्टूडेंटों की डिमांड होती है कि आवेदन करने के लिए पेमेंट फीस किसी प्रकार का कोई पैसा देना होगा। तो आपको बता दूं, अगर आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से आवेदन करेंगे तो किसी प्रकार का कोई पैसा नहीं लिया जाएगा, क्योंकि कंपनी के नियम और कुछ ऐसे रूल्स हैं जो आपको बताते हैं कि आप किसी प्रकार का कोई पैसा इन्वेस्ट नहीं कर सकते कंपनी में। अगर कंपनी के तरीके से कोई किसी कोई आपको कॉल करके पैसे मांगता है तो वो भी एकदम फ्रॉड होगा। तो यानी कि कंपनी कभी किसी प्रकार का कोई कॉल नहीं करेगी आपको, आपके पास सिर्फ और सिर्फ एक मेल करेगी, मेल के जरिए आपको बुलाया जाएगा। अब बात करें आवेदन करने के बारे में, तो दोस्त, दोस्त, दोस्तों यहाँ पे देख लीजिएगा, Maruti Suzuki Indian limited Indian learning pass एक जो ITI की इनवाइट की गई है। कैंडिडेट लोकेशन की बात करें, यहाँ पे ये थोड़ी सी गुरुग्राम में यहाँ पे थोड़ी सी लोकेशन दी है। वन ईयर का आपका जो भी डिप्लो-, डिप्लोमा है वो आप इसमें लगा सकते हैं और आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए यहाँ पे आप अप्लाई करेंगे तो कुछ पॉलिसीज़ हैं, कुछ पॉलिसीज़ के अनुसार इसकी जानकारी लेके आप इसमें आराम से आवेदन कर सकते हैं। तो जैसे कि बेसिक आप अपना जो फॉर्म फिल करते हैं वैसा इसमें प्रोसेस होगा। तो चलिए दोस्तों ये था इसका विवरण। आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं आपके जो कमेंट ज़्यादा होंगे उसी से रिलेटेड आपको मैं नेक्स्ट टाइम अपडेट करूंगा। क्योंकि दोस्तों आपको बता दूं लॉकडाउन की वजह से काफ़ी भर्तियां, काफ़ी कंपनियों में नुकसान हुआ है, तो काफ़ी जॉब मिलने वाली है आप सभी को। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतने, अगली भर्ती के साथ फिर शुरुआत करेंगे। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।